नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा, इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि हाइपोड CV200 टाबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, हाइपोड CV200 टाबलेट को कैसे लेना चाहिए, और हाइपोड CV टाबलेट की वज़े से क्या साइड हाइपोड CV एक ब्रैंड नेम है, हाइपोड CV टाबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है, हाइपोड CV टाबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन सेफपोडॉक्षिन 200 mg और कोटाशिम ट्लाविलनेट 125 mg होता है, हाइपोड CV एक अंटिबायोटिक दवा है, हाइपोड CV टाबलेट का उप्योग शरीर में बैक्टिरियल इंफेक्शन होने पर किया जाता है, जैसे फैफरों में बैक्टिरियल इंफेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, खासी होने पर, पेट में इंफेक्शन होने पर, दातों या मसूरों में इंफेक्शन होने पर जोडो या हड्डियों में इंफेक्शन होने पर, पेशाब में इंफेक्शन होने पर और कान नाग गले या तवचा पर इंफेक्शन होने पर डॉक्टर हाइपोड सीवी टेबलेट को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा तवचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर, तवचा पर कोई घाव होने पर या तवचा पर कोई इंफेक्शन होने पर भी डॉक्टर हाइपोड सीवी टेबलेट को लेने की सला दे सकता है। शरीर में इंफेक्शन होने पर बुखार हो सकता है। इसलिए बुखार होने पर भी डॉक्टर हाइपोड सीवी टेबलेट को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडिशन हैं जिनमें आपका डॉक्टर हाइपोड सीवी टेबलेट को लेने की सला दे सकता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में हाइपोड सीवी टेबलेट की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में हाइपोड सीवी टेबलेट की वज़े से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, बदहजमी होना, वचा पर रैशेस होना, वचा पर खुज़ी होना, पेट में दर्ध होना और दस्त होना आदी साइड इफेक्स हाइपोड सीवी टेबलेट की वज़े से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की हाइपोड सीवी टेबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। हाइपोड सीवी टेबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर हाइपोड सीवी टैबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। हाइपोड सीवी टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको हाइपोड सीवी टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की हाइपोड सीवी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। हाइपोड सीवी टैबलेट को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने हाइपोड सीवी टैबलेट को लेने की सला दी है, क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक हाइपोड सीवी टैबलेट को लेने से एंटिबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है, और एंटिबायोटिक रेजिस्टेंस होने पर वो एंटिबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी। और हाइपोड सीवी टैबलेट को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इंफेक्शन वापिस आ सकता है। इसलिए आपको हाइपोड सीवी टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए। हाइपोड सीवी टैबलेट वाइरल इंफेक्शन होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है। अगर कसी व्यक्ति को लिवर या किडनी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए। पढ़ने पर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को हाइपोड सीवी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका हाइपोड सीवी टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।